हेलो दोस्तो हम वेलकम करते हैं आप सबी का अपने यूट्यूब चैनल त्रांचल बड्स में और उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक टाक होंगे फिटन फाइन होंगे आज हम आपको विजिट कराएंगे नुमान का सेट अप एक बार फिर से सबसे बड़ी वज़ा यह है कि नुमान के सेट अप में बहुत ही जबरजस ब्रीडिंग आई है क्योंकि आपने देखा होगा कि हमने आज से पहले भी कई बार हमने नुमान का सेट अप कब से बनाया उ उसके बाद जो मटकी लगा है उसके बारे में आपको बताया लेकिन जब फ़र्स ब्रीड आयती है तो जनरली होता क्या बच्छे एक से दो ही आते हैं लेकिन अब यह करीब तीसरी बीरीड है तो तीसरी बीरीड में माशाइलला एक मटकी में छे बच्चे निकले और आपक मिट की आप चार बच्चे अलिड अभी है और दो बच्चे में निकलाएं आप तीन से चार बच्चे हैं इनके अभी तो तकरीब निग के बात पाच बड़स आगर आप अपकोंन करेंगे तो कॉंन ब्रीड आने के पीछे का मक्षद यह है कि यह अपने दाने के साथ बाजरा देते हैं केलसियम ब्लॉक आप देख रहे हमिशा रखा रहता है पानी इनके जो सेट अप में हैं साम को रात के टायम निकाल दें और अली मौनिंग साफ वानी दे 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 इस से होता यह है कि के इंडोर में रखा है तो प्रोग्रेस दिखती नहीं है नोने बड़ी अली टॉट चली रखी है उससे ये प्रोग्रेस और उसमें क्या कंडिशन चल लए है वो सब देखते रहते हैं यह हैं नोमान और यही डेडिकेशन है जो इतने अदा ब्रीड हो रखी है और बहुत हुआ क्या था एक बार यह साइद यह दाना वेगार डाल लाएते तो एक इनका जो पेर में साइदर मेल या फिमिल उड़ गई तो इनों की दो ही पेर ब्रीड कर रहे हैं और लेकिन इस बार माशालार जबर जस्फ ब्रीड की नहीं बना छे बच्चे कहनें दो बच्चे ब भार मटकी के बाहर हैं वो बारा बजी से तो इट मीज साथ बड़ सो बाहर प्रोग्रेस है और तकरीबन तीन से चार मटकी के दे हैं चार बारा मनलब मुझे लग रहा कम से कब 6-6 बच्चे निकाले हैं इसी एक दो में गईनी के अंदर और यह आप देख रहे होंगे कि बरसात का सीजन चल रहा है और किसी भी परकार की कोई भी दिक्कत यह परशानी नहीं हो रही है इनके जो केट का सेटप अगर आप बनवा है और ब्रीट तो आप माशालला माशालला कहेंगे तो भी कम कम यह देखिए अब हम चलते हैं पहली मटकी में एक राइस भीगे वे गेहूं और बीच भीच में महीने में ये वाइमरल सीरप देते हैं और फिलार इन्हें गिनारा मिलनी रहा है तो ये बाजरा ही खिला रहे हैं कुछ भाई कहते हैं कि हमाज तरब गिनारा नहीं मिलता हम कैसे बड्स पालेंगे तो आप केवल बाजरा के भी काफी अच्छी ताकत होती है एक तो आपके बड्स का डाइस्टिफ सिस्टम बहुत यादा वो हैल्दी रखता है और आपका बड्स कभी बिमार नहीं पड़ेगा आपका बड्स हमेसा हैल्दी रहेगा और आप इनके जो भी जो प्योर मेल फिमेल हैं उनका साइज देखें रहे और नहीं जिस तरह से मादिन मटकी में बैट रही है इससे लग रहा है यह यह जरूर जल्द से जल्द देगी क्योंकि यह रैडी है बीट के लिए फिड़ से यह फिलाल अंडे जो हैं यह बच्कों के वीचे से मेल लग रहा है खराब हो गहें और अब इह देखे फिर मत्की यह है यह है फिलाल खाली क्योंकि इसका प्यारी कंप्लीट नहीं है तो ब्रीट कैसे करेगा इसके लाब चलिए बहुत को दिखाते हैं यह देखिए देख रहे हैं बाजरा कैल्सिम ब्लॉग उसी में रख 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 रहे हैं और यह बच्चे तींचा नीचे बैठे वे हैं और यह अडल्ट पैर पूरे और आप साइज देखिएगा इनका वो देखिए लाश में यल्लो वाली यह ग्रीन वाली आप वाइल्ड बजीज देखेंगे आप यह मटकी के पीछे देख रही है हो सकता है अगर कैमरा उदर कवर हो जाए तो आप उसका साइज देखिएगा बहुत ही लंब यह पूछ माशालला देखिए यह आपको और इसी तरह से आप भी अपने केजेस में चोड़े केजेस में ब्रीड ले सकते हैं और जैसा कि आप को पता ही है इस समय बर्सात नौर्ट इंडिया में काफी आदा बर्सात हो रही है रही है चोटे केजेस में तकरीमा आपने देखा होगा कि केज के साइज के बज़ा से होता ही है कि जो बर्स का जो वो होता है क्या कहते है साइज होता है वो छोटा हो जाता है क्योंकि स्पेस कम होता है तो साइज भी कमी होता है उनका लेकिन इनका साइज काफी है देखिए लाइन इनको birds के अगर progress भी देखनी होती है तो यह torch से देखते हैं लेकिन यह हर महीने वाइमरल syrup में vitamin A, vitamin E, vitamin D, vitamin C मतलब indoor birds के लिए जो भी vitamins की कमी होती है, vitamin E से male की fertility बढ़ती है, vitamin C से female की fertility बढ़ती है, vitamin D जो होता है वो धूप में मिलता है, उससे birds की immunity बढ़ती है, और birds depression में आता है, और vitamin A बी एस में, vitamin A से आपका birds जो कहते हैं और आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, तो हमारे चैनल तरंचल बड्स जरूर लाइक कर दे, share कर दे, subscribe कर दे और अब हम वीडियो को यहीं एंड करेंगे, और मिलेंगे आप सभी से अगली वीडियो में एक नए टापिक के साथ, तब तक के लिए हमें और हमारे टीम को दी दी इजाज़त, good bye, allahafiz